बिजली कटाथी की वज़े से हम सभी परिशान हैं परिशान होने वाली बात भी है शहर में दो घंटे और ग्रामीन शेत्रों में चार घंटे बिजली कटाथी की जा रही थी और अब दोबारा बिजली कटाथी से हम सभी पसीना पसीना हो सकते हैं अब सोचने वाली बात ये है कि जहां 10 मिनट हम बिना बिजली के नहीं रह सकते, वहां इतने घंटे जब बिजली नहीं होगी तब कितनी परिशानियों का सामना करना पड़ेगा इस बिजली का टौती से सबी बहुत परिशान है, इतनी परिशानी जेलनी पड़ रही है कोईले की वज़े से, वो कैसे हम आपको बताते हैं दिरसल बिजली की किल्लत का बड़ा कारण कोईले की कमी बन रही है राजिस्थान में गाइंड लाइन्स के मताबिक 26 दिन का कोईला स्टॉक रखना होता है लेकिन सिर्फ 8 दिन का ही कोईला बचा है फिलहार रादिस्थान में औसद 19 रैक कोईला प्रति दिन सप्लाई में मिल पा रहा है जिसमें 36 गड़ की कोईला माइन से 10-11 रैक की बजाए 8 रैक ही अब मिल पा रही है बाकी कोल इंडिया और इसके सबसीडरी कंपनियों में मिल रहा है प्रदेश में कई थर्मर पावर फ्लांट यूनिट बंद पड़ी है जिसमें छबड़ा की 4 नंबर की 250 मेगावाट यूनिट बंद है सूरतगर सूपर किटिकल पावर फ्लांट की 7 नंबर की 660 मेगावाट यूनिट भी जर्णन फॉल्ट के कारण थब पड़ी है इन दो मेजर बंड यूनिट्स के अलावा भी कई पुरानी और ज्यादा कोईला खपत वाली यूनिट्स के कम ही प्रोडेक्शन लिये जा रहे हैं राजिस्थान विद्यूत प्रसारण निगम लिमिटेड आरवी पी एनल के आंकडों के मुताबिक जैपुर डिसकॉम एरिया में 54 फीडर से अजमेड डिसकॉम एरिया में 46 फीडर से और जोडपुर डिसकॉम एरिया में भी 46 फीडर से लंबी देरी तक बिजली की कटोती की जा रही है जबकि जैपूर डिसकॉम 37, अजमेड डिसकॉम 33 और जोटपूर डिसकॉम 25 फीडर से आदे घंटे से कम देरी के लिए भी बिजली कटोती कर रही है शहरी इलाकों में अनप्लांट शटडाउं मेंटेनेंस और फॉल्ड के नाम पर बिजली जाने से लोग परिशान है अब बड़े परिशानी ये है कि मौनसून 10 तक दे चुका है पिछले साल की तरह कोल माइन्स में पानी भर गया तो माइनिंग बहुत कम हो पाएगी मौनसून में पानी भरने के बाद खान को रिवाइफ करना मुश्किल हो जाएगा और फिर मौनसून बाद 3 महिने तक कोल संकट बना रह सकता है रवी सीजन में 16,000 मेगावार्ट तक बिजली डिमांड पहुंच सकती है ऐसे में बिजली मैनेजमेंट करना और बड़ी चुनौती होगी अब राजिस्थान को कम से कम अगले 3 महिने का अडवांस कोईला स्टॉक रखने की ज़रूरत है ताकि वो इस बिजली संकट से बच सके Bureau Report, The Fact India